चानवरों को आपने सड़कों पर घूमते तो खूब देखा होगा देखा क्या होगा रोजाना आपको भी घर से बाहर निकलते ही ऐसे आवारा पशों से दो-चार होना पड़ता होगा जो सड़कों पर आपका रास्ता रोके खड़े रहते हैं लेकिन अब ज़र आपको लेचलते हैं सीकर जिले के लोसल कस्बे के मकान की छट पर जी हां ये एक मकान की छट है और वो भी दूसरी मंजिल की अब आपको यकिन नहीं हो रहा होगा तो अब दूसरी तस्वीर भी देख लीजिए ये तस्वीरे हैं लोसल कस्बे के बस्टेंड के पास वाड नम्मर 14 की जहां एक सांड सीडियों के सहारे एक दो मंजिला मकान की छट पर चड़ गया छट पर सांड की चड़ जाने से हड़कम मच गया मकान में रहने वाले लोग उसे चट से नीचे उतारने के लिए तरह तरह की तरकीबें आज़माने लगी लेकिन ये तो जैसे नीचे उतारने के लिए राजी ही नहीं है काफी जद्दो जहद के बाद भी जब लोगों का बस नहीं चला तो आखिरकार उन्होंने पुलिस को सूचना दी पुलिस मौके पर रेस्क्यू टीम की पूरी तैयारी के साथ पहुँची और फिर देखे किस तरह सांड को नीचे उतारने की कवायत शुरू हुई सांड की रेस्क्यू के लिए क्रेन का इंतजाम भी किया गया हाला कि रेस्क्यू के दौरान सांड के भड़कने का अंदेशा भी था इसलिए पहले उसे बेहोशी का इंजेक्शन दिया गया और फिर सांड को रस्यों में जकडा गया और फिर शुरू हुआ उसे क्रेन के जरिये नीचे उतारने का काम और आखिरकार कड़ी मशक्कत के बाद रेस्क्यू टीम को सफलता मिल ही गई जोरो रिपोर्ट राजिस्थान तर